नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर संगीता नागरवाल, सह आचार्य इतिहास, राजकीय महाविद्यालय बांदीकुई से। पिछले वीडियो में हमने 1909 के अधिनियम के बारे में बात की थी। नौ नौ का अधिनियम 1909 का अधिनियम ब्रिटिश सरकार ने कुछ सुविधाओं के साथ पारित किया था, लेकिन 1909 के अधिनियम से भारतीय संतुष्ट नहीं थे। भारतीयों में और अधिक असंतोष की भावना फैल गई। यह अधिनियम भारतीयों को संतुष्ट करने में असमर्थ रहा। गोखले ने जो उदारवादी नेता थे और जिनको खुश करने के लिए यह अधिनियम लाया गया था, ने खुद कहा कि इन सुधारों में अच्छी बातें अवश्य थी, किंतु सरकारी नियमों और उपनियमों द्वारा उन्हें नष्ट कर दिया गया। उन्होंने सांप्रदायिक चुनाव प्रणाली की भी घोर निंदा की। डॉक्टर जकारिया ने भी लिखा है कि इन सुधारों ने लोगों को मूलभूत तत्व देने के बजाय उसकी छाया मात्र प्रदान की। डॉक्टर मजुमदार भी इसकी आलोचना करते हुए लिखे, लिखते हैं कि यह या इस 1909 के अधिनियम ने भारतीयों में अधिक असंतोष पैदा कर दिया। वे इस 1909 के अधिनियम को चंद्रमा की चमक के समान बताते हैं या उन्होंने इस अधिनियम को चंद्रमा की चमक की संज्ञा दी है। यद्यपि इस अधिनियम द्वारा उदार दल को शांत करने का प्रयास किया गया था, किंतु इस उद्देश्य की प्राप्ति में भी यह अधिनियम पूर्णतः असफल रहा। इसके अतिरिक्त ब्रिटिश सरकार ने जो भारत में असंतोष फैल रहा था, उसको दबाने के लिए दमन नीति का सहारा लिया और इस दमन नीति ने आग में घी का कार्य किया। 1910 में ब्रिटिश सरकार ने भारतीय प्रेस एक्ट पास करके समाचार पत्रों की स्वतंत्रता को ही कुचल दिया।
1911 में 1911 में ब्रिटिश सरकार ने राजद्रोह सभा अधिनियम पास किया, जिसके अनुसार सरकार के विरुद्ध सभाएँ करने पर कड़ी सजा की व्यवस्था की गई। राष्ट्रवादियों को दबाने के उद्देश्य से 1913 में ब्रिटिश सरकार ने फौजदारी संशोधन अधिनियम पास किया। इस तरह विभिन्न अधिनियमों को पारित करके राष्ट्रीय आंदोलन को दबाने की कोशिश की गई, लेकिन परिणाम उल्टा ही निकला। इससे राष्ट्रीय आंदोलन और तीव्र हो उठा। सरकार की दमन नीति के परिणाम स्वरूप राजनैतिक डकैतियाँ, हत्याएँ आदि आम बात हो गई। अब सरकार ने भारतीयों को संतुष्ट करना आवश्यक समझा और इसके लिए एक नया अधिनियम बनाने की आवश्यकता महसूस की गई। इसके अतिरिक्त लॉर्ड किड की घोषणा से भी भारतीयों में असंतोष था। 1911 में लॉर्ड हार्डिंग ने भारत मंत्री लॉर्ड किड को लिखा कि प्रांतों को अधिक अधिकार प्रदान कर दिए जाएँ। भारतीयों ने समझा कि प्रांतों को स्वराज्य की प्राप्ति हो जाएगी, परंतु ब्रिटिश सरकार का यह आशय नहीं था। अतः ब्रिटिश सरकार के इरादों को स्पष्ट करने के लिए भारत मंत्री लॉर्ड किड ने लॉर्ड सभा में एक भाषण में कहा कि भारत में एक ऐसा वर्ग है जो ये सोचता है कि भारत में संवैधानिक सुधार का अगला कदम ऐसे स्वशासन के लिए होगा जो अन्य उपनिवेशों को दिया गया है। मैं इस दशा में भारत का कोई भविष्य नहीं देखता। भारत मंत्री होने के नाते मेरे द्वारा इस गलत विचार का खंडन, इस गलत विचार का खंडन करना आवश्यक है। लॉर्ड किड की इस घोषणा से भी भारतीयों के बीच बहुत अधिक निराशा फैली और सुधार की मांग बड़े पैमाने पर होने लग गई। अगला कारण है प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव। प्रथम विश्व युद्ध का प्रारंभ 1914 में हुआ। इस युद्ध में भारत ने इंग्लैंड के साथ पूर्ण सहयोग किया था और मित्र राष्ट्रों के सहायता, धन और जन की अपार आहुति दी थी।
इसलिए सामान्यतः यह आशा की जाती थी कि ब्रिटिश साम्राज्य के अन्य उपनिवेशों के शासन के समान ही भारत में भी उत्तरदायी शासन की स्थापना होगी। परंतु युद्ध के बाद भी ब्रिटिश सरकार चुप रही। तब भारतीयों को विवश होकर होम रूल आंदोलन प्रारंभ करना पड़ा। होम रूल आंदोलन से भारतीयों के बीच नई स्फूर्ति आई। लोगों ने इस बात का अनुभव किया कि यदि उनके बीच जागृति आ जाए तो कोई कारण नहीं है कि भारतीयों को स्वतंत्रता प्राप्त नहीं हो। यद्यपि इस आंदोलन को दबाने की कोशिश की गई, परंतु लोगों के बीच की जागृति को दबाया नहीं जा सका। अंग्रेज़ों ने अनुभव किया कि बिना सुधार योजना या नए अधिनियम के भारतीयों को संतुष्ट नहीं किया जा सकता। 1919 का अधिनियम लाने का अन्य कारण था खिलाफत आंदोलन। 1919 के भारतीय सरकार अधिनियम पारित होने का एक मुख्य कारण था खिलाफत आंदोलन। इस आंदोलन के कारण हिंदुओं और मुसलमानों में एक एकता स्थापित हुई और दोनों ने मिलकर राष्ट्रीय मोर्चा तैयार किया। दोनों मिलकर भारतीय शासन में सुधार की मांग करने लगे। अब ब्रिटिश सरकार को इस एकता के सामने झुकना पड़ा और उनको 1919 का अधिनियम लाने के लिए बाध्य होना ही पड़ा। अगला रीज़न था विदेश में रहने वाले भारतीयों के साथ दुर्व्यवहार। इस समय दक्षिण अफ्रीका तथा अन्य ब्रिटिश उपनिवेशों में रहने वाले भारतीयों के साथ भेदभाव की नीति अपनाई जाती थी। अंग्रेज़ों के प्रति लोगों के हृदय में घृणा की भावना उत्पन्न हो गई थी। इस घृणा की भावना को दूर करने के लिए सुधार अधिनियम लाना अनिवार्यता हो गई थी। इसके बाद मेसोपोटामिया की दुर्घटना घटित हुई। प्रथम महायुद्ध के समय मेसोपोटामिया में टर्की के विरुद्ध भारत सरकार संघर्ष कर रही थी, परंतु सैनिकों की सुविधाओं पर कोई ख्याल नहीं किया किया गया।
और सुविधाओं पर कोई ख्याल नहीं किए जाने के कारण इसमें भारतीय सैनिकों की हार हो गई। अतः इसकी जाँच कराने के लिए एक आयोग की स्थापना की गई। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि भारत सरकार बिल्कुल अयोग्य है और भारतीयों ने पूरा सहयोग प्राप्त करने के लिए उनको भारतीयों से पूरा सहयोग प्राप्त करने के लिए ब्रिटिश सरकार को भारतीयों को स्वशासन देना अत्यंत आवश्यक हो गया। इसके बाद भारत मंत्री मोंटग्यू ने भी 20 अगस्त 1917 को एक घोषणा की। इस घोषणा में ब्रिटिश संसद में घोषणा की कि ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत भारत में उत्तरदायी शासन स्थापित करना सरकार का चरम लक्ष्य है। इसकी क्रमिक पूर्ति के लिए स्वायत्त शासन की संस्थाओं का उत्तरोत्तर विकास किया जाए और भारतीयों को प्रशासन में साझेदार बनाया जाए। यह थी भारत मंत्री मॉन्टग्यू की 20 अगस्त 1917 की घोषणा। इस घोषणा के बाद मॉन्टग्यू नवंबर 1917 को दिल्ली आए तथा governor general James Ford Chelmsford के साथ देश का दौरा किया। मॉन्टग्यू ने भारतीय सेनाओं से भी विचार विमर्श किया और उसके बाद एक रिपोर्ट तैयार की गई, जिसे मॉन्टग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट कहते हैं। 8 जुलाई 1918 को यह रिपोर्ट प्रकाशित की गई। इस रिपोर्ट में कुछ बातें दी गई थी जो महत्वपूर्ण थी। प्रथम, जहाँ तक संभव हो स्थानीय संस्थाओं पर जनता के निर्वाचित प्रतिनिधियों का नियंत्रण हो, सरकार का कम से कम नियंत्रण हो। प्रांतों में थोड़ी सी उत्तरदायी सरकार स्थापित कर दी जाए और प्रांतों को पहले की अपेक्षा अधिक शक्तियाँ दी जाए। भारत सरकार की ब्रिटिश संसद के प्रति ज़िम्मेदारी ज्यों की त्यों बनी रहेगी, किंतु केंद्रीय विधान परिषद का विस्तार कर दिया जाए ताकि यह भारत सरकार को पहले से भी अधिक प्रभावित कर सके। भारत सरकार पर भारत सचिव का नियंत्रण कुछ ढीला कर दिया जाए। सिख, ईसाई और एंग्लो इंडियंस को भी अलग प्रतिनिधित्व दिया जाए। इस रिपोर्ट के आधार पर ही ब्रिटिश संसद में एक विधेयक प्रस्तुत किया गया, जिसे 1919 में पारित कर दिया गया। इसे भारत सरकार अधिनियम 1919 अथवा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम भी कहा जाता है। इस अधिनियम को 1921 में क्रियान्वित किया गया। इसके द्वारा अब इस अधिनियम का मुख्य आधार मॉन्टेग्यू की घोषणा ही थी। यह घोषणा दोष तथा अनेक परिधियों से आक्रांत होने पर भी ब्रिटिश शासन की भारत के प्रति नीति में एक अत्यंत प्रगतिशील कदम थी। उग्रवादियों ने इसे स्वभावतः असंतोषजनक बताया, किंतु इसके साथ ही साथ यह भी माना कि यह सरकार की पिछला नीतियों में एक स्पष्ट सुधार है। भारतीयों पर इसका कुल प्रभाव संतोषजनक था और इसी कारण ब्रिटिश सरकार ने इस घोषणा के आधार पर ही 1919 का अधिनियम पारित किया। अब अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि इस 1919 के अधिनियम में भारतीयों के लिए मुख्य रूप से क्या व्यवस्था की गई थी, उनको 1909 के अधिनियम से अधिक क्या दिया गया था और उसकी प्रतिक्रिया भारतीयों पर क्या रही। क्या भारतीय 1919 के अधिनियम के उपबंध से संतुष्ट हो गए या या भारतीयों में और अधिक असंतोष हो गया। इसकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।